दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आधार एनपीसीआई डीबीटी अपने बैंक अकाउंट में कैसे लिंक कर सकते हैं ऑनलाइन। मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बिल्कुल नए तरीके से बताने वाला हूं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके बैंक अकाउंट में आधार NPCI DBT link नहीं होगा तो दोस्तों आप किसी भी सरकारी योजना का फंड अपने बैंक अकाउंट में नहीं ले सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए पीएम किसान योजना हो गया, उसका अगर आपके बैंक अकाउंट में पैसा आता है तो आपके बैंक अकाउंट में आधार NPCI link होना चाहिए। और दोस्तों अगर आपके बैंक अकाउंट में स्कॉलरशिप का पैसा आने वाला या आता है दोस्तों, तो आपके बैंक अकाउंट में आधार NPCI DBT link होना जरूरी है। तो दोस्तों किस तरीके से आधार NPCI डीबीटी अपने बैंक अकाउंट में लिंक कर सकते हैं ऑनलाइन घर बैठे ही, मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बिल्कुल नए तरीके से बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अपने मोबाइल के गूगल या क्रोम को ओपन करना है, उसको सर्च करना है NPCI. NPCI जैसे सर्च करेंगे एनपीसीआई का ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा कंज्यूमर का। आप यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा कंज्यूमर का। कंज्यूमर के सामने में प्लस का आइकन दिखाई देगा, तो सिंपल से आपको इस प्लस वाले आइकन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों मैं सबसे पहले आपको ये बता रहा हूँ कि आपके बैंक अकाउंट में आधार NPCI DBT link है या नहीं। अब दोस्तों आपको करना क्या है, नीचे में देखिए भारत आधार सीडिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, भारत आधार सीडिंग के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। सबसे पहले ऊपर में बोल रहा है अपना आधार नंबर इंटर करने के लिए, तो अपना आधार नंबर यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। उसके बाद इस कैप्चे को यहाँ पे इंटर कर देना है। उसके बाद दोस्तों नीचे में देखिए चेक स्टेटस का ऑप्शन दिखाई देगा, चेक स्टेटस के ऑप्शन पे आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं अपना आधार नंबर और इस कैप्चे को इंटर करके चेक स्टेटस के ऑप्शन पर मैं क्लिक करता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे इंटर कर देना है। उसके बाद दोस्तों सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही दोस्तों सबमिट के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। अब दोस्तों आप देख सकते हैं स्टेटस में आपको सबसे पहले अपने आधार नंबर का लास्ट का फोर अंक यहाँ पे शो कर जाता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों सेकंड वाले ऑप्शन में आपको दिखाई देगा मैपिंग स्टेटस एक्टिव। अगर दोस्तों आपको यहाँ पे मैपिंग स्टेटस में एक्टिव दिखा रहा है तो दोस्तों आप ये जान लें कि आपके बैंक अकाउंट में आधार NPCI DBT link है। अगर यहाँ पे दोस्तों मैपिंग स्टेटस में आपको यहाँ पे इनएक्टिव दिखाई देगा तो इसका मतलब है दोस्तों कि आपके बैंक अकाउंट में आधार NPCI DBT link नहीं है। तो आप मेरे केस में दोस्तों आप देख सकते हैं मैपिंग स्टेटस में मेरा एक्टिव दिखा रहा है, तो मेरे बैंक अकाउंट में आधार NPCI DBT link है, ठीक है। और दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे आधार NPCI डीबीटी कब मेरे बैंक अकाउंट में लिंक हुआ उसका डेट भी यहाँ पे शो कर जाएगा, ठीक है।
और लास्ट में दोस्तों आपको दिखा देगा कि आपका कौन सा बैंक अकाउंट है। तो मेरे केस में दोस्तों मेरा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का यहाँ पे दोस्तों बैंक अकाउंट है, मेरा यहाँ पे शो कर रहा है। तो आप इस तरह से चेक कर सकते हैं कि आपके बैंक अकाउंट में आधार NPCI DBT link है या नहीं। एक तरीका मैंने आपको बता दिया। अगर दोस्तों ये तरीका आपका काम नहीं करता है, ये वेबसाइट आपका काम नहीं करता है, तो दूसरा तरीका मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से आप चेक कर सकते हैं कि आपके बैंक अकाउंट में आधार NPCI DBT link है या नहीं। उसके लिए आपको करना क्या होगा, फिर से आपको गूगल या क्रोम को ओपन करना है, उसके बाद आपको सर्च करना है एस एस यू पी। जैसे कि मैंने यहाँ पे सर्च किया, उसके बाद दोस्तों यू I D I के ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा। इस वाले वेबसाइट पे आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे यहाँ पे आधार कार्ड के ऑफिशियल वेबसाइट पे आप आ जाएंगे। अब आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा बैंक सीडिंग स्टेटस का। आप देख सकते हैं बैंक सीडिंग स्टेटस का एक ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपल से आपको बैंक सीडिंग स्टेटस के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों इस पर आप क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। अब यहाँ पे दोस्तों आधार नंबर इंटर कर देंगे और इस कैप्चे को यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। उसका सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे आपको डाल देना है। उसके बाद दोस्तों नीचे में देखिए लॉगिन का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपल सा लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। चलिए मैं यहाँ पे सभी डिटेल डाल के लॉगिन के ऑप्शन पे जैसे मैं क्लिक करता हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पे बता रहा है कि आपके आधार कार्ड का लास्ट फोर अंक यहाँ पे शो कर जाएगा और बैंक नेम आपका शो कर जाता है, जैसे कि मेरा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का है। और दोस्तों आप देख सकते हैं बैंक सीडिंग स्टेटस में मेरा एक्टिव दिखा रहा है ग्रीन कलर में। तो इसका मतलब है दोस्तों कि मेरे बैंक अकाउंट में आधार NPCI DBT मेरा लिंक है। और दोस्तों कितने तारीख को मेरे यहाँ पे NPCI DBT मेरे बैंक अकाउंट में लिंक हुआ है वो डेट भी यहाँ पे शो कर जाता है। तो दोस्तों यहाँ से इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। दो तरीका मैं बता दिया हूँ किस तरीके से आप चेक कर सकते हैं कि आपके बैंक अकाउंट में आधार NPCI DBT link है या नहीं। अब मान लीजिए दोस्तों कि बैंक अकाउंट में आपके आधार NPCI DBT link नहीं है तो उस केस में आप कैसे लिंक कर सकते हैं। उसके लिए आपको करना क्या होगा, फिर से आपको गूगल या क्रोम को ओपन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सर्च करना है आधार सीडिंग, उसके बाद अपने बैंक अकाउंट का नाम डालेंगे। जी दोस्तों जैसे मान लीजिए आधार सीडिंग मैंने यहाँ पे लिख दिया। अब दोस्तों अगर मान लीजिए मेरा यहाँ पे पीएनबी बैंक अकाउंट है, पंजाब नेशनल बैंक अकाउंट है, तो यहाँ पे पीएनबी मैं लिख देता हूँ। अगर मान लीजिए आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का है तो एसबीआई लिखेंगे। चलिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ आधार सीडिंग पीएनबी, क्योंकि मैं पीएनबी का मेरा बैंक अकाउंट है, मैं पीएनबी यहाँ पे लिख देता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सर्च करना आधार सीडिंग लिख कर अपने बैंक अकाउंट का नाम लिख देंगे। उसके बाद आपको सर्च करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे फर्स्ट वाला ऑप्शन आपको दिखाई देगा OTP based Aadhaar seeding and authentication of account, इस वाले ऑप्शन पे आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। उसके बाद नीचे में आपको check here for OTP base Aadhaar seeding का ऑप्शन दिखाई देगा, इस वाले ऑप्शन पे आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों इस पर आप क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। अब यहाँ पर दोस्तों अपना अकाउंट नंबर डाल देंगे, जो भी आपके पंजाब नेशनल बैंक का अकाउंट नंबर है वो अकाउंट नंबर यहाँ पे आपको डाल देना है।
उसके बाद इस कैप्चे को यहाँ पे आपको इंटर कर देंगे। उसके बाद दोस्तों नीचे में कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई देगा, कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके बैंक अकाउंट में आधार कार्ड लिंक हो जाएगा, ना कि दोस्तों आपके आधार NPCI DBT link होगा। आधार NPCI DBT आप ऑनलाइन लिंक नहीं कर सकते हैं, कुछ बैंकों में दिया है जो मैं आगे आपको बताऊंगा। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इस प्रोसेस से अगर आप पंजाब नेशनल बैंक में करेंगे तो दोस्तों आपके बैंक अकाउंट में आधार कार्ड लिंक होगा, ना कि दोस्तों आधार NPCI DBT link होगा, ठीक है। अब दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि दो बैंकों में यहाँ पे आधार NPCI DBT आप ऑनलाइन लिंक कर सकते हैं। पहला बैंक है दोस्तों इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक और दूसरा बैंक है दोस्तों यहाँ पे पेटीएम पेमेंट बैंक। ये दोनों बैंकों में दोस्तों आप ऑनलाइन aadhaar npci DBT link कर सकते हैं। इसके अलावा अभी कोई भी बैंकों में आधार NPCI DBT link करने का ऑप्शन नहीं दिया है ऑनलाइन, ठीक है। अब मान लीजिए दोस्तों अपने बैंक अकाउंट में आधार NPCI DBT link करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, फिर से आपको गूगल या क्रोम को ओपन करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है डीबीटी भारत। जैसा दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं डीबीटी भारत मैंने यहाँ पे सर्च कर लिया है। डीबीटी भारत आप सर्च करेंगे, उस पर डीबीटी भारत के यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा। इस वाले वेबसाइट पे आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों इस पर आप क्लिक करेंगे आपके सामने दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको थ्री लाइन का एक ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपल से आपको इस थ्री लाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसा कि दोस्तों आप ऊपर में देख सकते हैं एक थ्री लाइन का ऑप्शन दिखाई देगा। थ्री लाइन वाले ऑप्शन पे आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे अब दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा डॉक्यूमेंट्स का। सिंपल से आपको डॉक्यूमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। अब यहाँ पे आधार यूआईडीआई का ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक एरो दिखाई देगा, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद सबसे लास्ट में background on Aadhaar seeding on NPCI mapper, इस वाले ऑप्शन पे आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों बैकग्राउंड ऑन आधार सीडिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। आपका यहाँ पे पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा। अब आपको करना क्या होगा, आपको नीचे स्क्रॉल ऑन करना है। नीचे स्क्रॉल ऑन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक फॉर्म दिया जाता है, जिस फॉर्म को आपको फिल करना पड़ता है। यहाँ पे सबसे लास्ट में आप आ जाएंगे, इस फॉर्म को आपको प्रिंट आउट निकाल लेना है। उसके बाद इस फॉर्म को सही से फिल कर लेना है। अपना डिटेल यहाँ पे भरने के लिए बोला जाता है, ज़्यादा कुछ नहीं रहता है, ठीक है। और इस फॉर्म को सही से फिल करने के बाद अपने बैंक अकाउंट का जीरोक्स यहाँ पे डाल देंगे। उसका अपने पेन आधार कार्ड का यहाँ पे जीरोक्स डाल देंगे। उसका अपने बैंक में जाके जो भी आपका ब्रांच होगा उस बैंक में जाके दोस्तों इस फॉर्म को जमा कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आपके बैंक अकाउंट में आधार NPCI DBT link हो जाएगा।
ऑनलाइन प्रोसेस दोस्तों दो ही बैंकों में दिया गया है, जो कि मैं आपको बता दिया हूँ, इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक और पेटीएम पेमेंट बैंक में दोस्तों आप ऑनलाइन aadhaar npci DBT link कर सकते हैं। और दोस्तों अदर बैंक में दोस्तों यहाँ पे अभी कोई भी ऑप्शन नहीं दिया गया कि अपने ऑनलाइन aadhaar npci DBT यहाँ पे अपने बैंक अकाउंट में लिंक कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने आपको बता दिया किस तरीके से आप चेक कर सकते हैं कि आपके बैंक अकाउंट में aadhaar npci DBT link है नहीं, उसके बाद कैसे लिंक करना है वो भी मैं आपको इस वीडियो में बता दिया हूँ।